गाइस आज के इस वीडियो में मैं कुछ english words के बारे में बात करूंगा, तो चलिए गाइस फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले मैं बात करूंगा eventually the sky cleared up and we could go back home. यहाँ पर इवेंचुअली एक एडवर्ब है, इसका मतलब होता है आखिरकार या फिर अंत में। क्लियर अप यहाँ पर एक phrasal verb है, इसका मतलब होता है किसी बीमारी में सुधार होना या फिर मौसम सुधर जाना। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि आखिरकार बादल साफ हो गए या फिर आसमान साफ हो गया या फिर मौसम में सुधार हो गया और हम घर वापस जा सके। नेक्स्ट मैं बात करूँगा I love drinking piping hot tea. यहाँ पर पाइपिंग हॉट एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है खाने पीने की चीज़ें बहुत ज़्यादा गर्म या फिर गर्मा गर्म हैं, तो उनके लिए बोल सकते हैं कि वो पाइपिंग हॉट हैं। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि मुझे गर्मा गर्म चाय पीना बहुत ज़्यादा पसंद है। Next one is it's so blistering afternoon today. यहाँ पर ब्लिस्टरिंग एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा गर्म, मतलब अत्यधिक गर्म। तो यहाँ पर इसका मतलब होगा कि आज दोपहर में बहुत ज़्यादा गर्मी है या फिर आज दोपहर बहुत ज़्यादा या फिर अत्यधिक गर्म है। Next one is your injury is quite severe, let me call the doctor. यहाँ पर सीवियर एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है बहुत ज़्यादा गंभीर या फिर बहुत ज़्यादा तकलीफ वाला। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि तुम्हारी जो चोट लगी है वो बहुत ज़्यादा तकलीफ वाली है या फिर बहुत ज़्यादा गंभीर है, मुझे डॉक्टर को बुलाने दो या फिर डॉक्टर को कॉल करने दो। Next one is I can rely on him, he is an upright. यहाँ पर रिलाई ऑन एक phrasal verb होती है, इसका मतलब होता है किसी पर्सन पर भरोसा करना या फिर किसी चीज़ पर भरोसा करना, उस पर निर्भर रहना। अपराइट एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि कोई पर्सन है वो बहुत ज़्यादा ईमानदार है, मतलब जिम्मेदार है या फिर सच्चा है। तो यहाँ पर इसका मतलब होगा कि हम, मैं उस पर भरोसा कर सकता हूँ या फिर मैं उस पर निर्भर रह सकता हूँ कि वो एक ऐसा इंसान है जो बहुत ज़्यादा ईमानदार है या फिर जिम्मेदार है। नेक्स्ट मैं बात करूँगा you will have to refute his statement. यहाँ पर रिफ्यूट एक वर्ब के रूप में यूज़ कर सकते हैं इस वर्ड को। इसका मतलब होता है किसी चीज़ को या फिर किसी पर्सन को गलत साबित करना, उसको झूठा ठहराना। यहाँ पर स्टेटमेंट एक नाउन है, इसका मतलब होता है कोई बयान, मतलब किसी के द्वारा कोई कही गई बात या फिर किसी के द्वारा कोई लिखी गई बात। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि उसके बयान को तुम्हें झूठा साबित करना होगा या फिर गलत साबित करना होगा। Next one is I was infuriated by his late arrival. यहाँ पर इन्फ्यूरिएट, यहाँ पर एक वर्ड है, इसका मतलब होता है किसी को बहुत ज़्यादा किसी चीज़ की वजह से गुस्सा दिला देना। अराइवल यहाँ पर एक वर्ड है, इसको एज अ नाउन यूज़ किया जाता है। इसका मतलब होता है किसी चीज़ का या फिर किसी पर्सन का आगमन, मतलब वहाँ पर उसकी पहुँच। तो यहाँ पर इसका मतलब होगा कि उसके देरी से आने की वजह से या फिर वो देरी से पहुँचा इसकी वजह से मैं बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया था या फिर इसने मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा दिला दिया था। Next one is you should not do physical exertion at this age. यहाँ पर एक्सर्शन एक नाउन है, इसका मतलब होता है बहुत ज़्यादा श्रम या फिर प्रयास। तो यहाँ पर फिजिकल एक्सर्शन के बारे में बात की जा रही है, तो यहाँ पर इसका मतलब होगा शारीरिक तौर पर बहुत ज़्यादा श्रम या फिर प्रयास या फिर प्रयत्न भी बोल सकते हैं आप। तो यहाँ पर इसका मतलब होगा कि तुम्हें इस उम्र में बहुत ज़्यादा शारीरिक तौर पर प्रयास नहीं करना चाहिए या फिर मेहनत नहीं करनी चाहिए। Next one is after studying for five hours I was cranky. यहाँ पर क्रैंकी एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि कोई पर्सन है वो बहुत ज़्यादा सुस्त है या फिर चिड़चिड़ा है। तो यहाँ पर इसका मतलब होगा कि पाँच घंटों तक पढ़ाई करने के बाद मैं बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा जैसा हो गया था या फिर सुस्त हो गया था। Next one is the child was sobbing because he lost his toy. यहाँ पर सॉब एक वर्ब के रूप में यूज़ कर सकते हैं इस वर्ड को। इसका मतलब होता है सिसकाते हुए रोना या फिर सिसकाते हुए कुछ कहना, मतलब धीरे धीरे मतलब रोते भी हैं और धीरे धीरे सिसकाते हुए कुछ कहते भी हैं, उस सेंस में इसको बोल सकते हैं। तो यहाँ पर इसका मतलब होगा कि बच्चे ने अपना खिलौना खो दिया तो इसकी वजह से वो सिसकाते हुए रो रहा था। Next one is she feel shy and insecure around strangers. यहाँ पर शाय एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि कोई पर्सन है वो बहुत ज़्यादा शर्मीला है या फिर संकोची टाइप का है। इनसिक्योर एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि कोई पर्सन है वो असुरक्षित है या फिर कोई चीज़ है वो असुरक्षित है, मतलब वो प्रोटेक्टेड नहीं है। स्ट्रेंजर एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि वो अजनबी है या फिर अपरिचित इंसान है। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि वो अजनबियों के सामने या फिर ऐसे इंसानों के सामने जिनको वो जानते नहीं है उनके सामने, या फिर जब वो आसपास होते हैं तो वो शाय हो जाती है, शर्मीली हो जाती है या फिर अपने आप को असुरक्षित महसूस करती है। Next one is he lost a lot of money in gambling. यहाँ पर गैम्बल एक वर्ब के रूप में यूज़ कर सकते हैं इस वर्ड को, इसका मतलब होता है जुआ खेलना। तो यहाँ पर इसका मतलब होगा कि उसने जुए खेलने में बहुत सारे रुपये गंवा दिए या फिर वो बहुत सारे रुपये हार गया। Next one is I had a lot on my plate so that's why I couldn't talk to you. यहाँ पर have a lot on somebody's plate एक इडियम होती है, इसका मतलब होता है किसी के पास करने के लिए एक ही समय में बहुत सारा काम होना या फिर एक ही समय में करने के लिए बहुत सारा काम होना, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा व्यस्त होना। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि मुझे बहुत सारा काम था, मतलब मेरे पास करने के लिए बहुत सारा काम था, इसीलिए मैं तुमसे बात नहीं कर पाया। नेक्स्ट मैं बात करूँगा your eminence is the reason for success.
यहाँ पर एमिनेंस एक नाउन है, इसका मतलब होता है श्रेष्ठता या फिर उच्चता या फिर महानता। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है सफलता के लिए तुम्हारी जो उच्चता है या फिर तुम्हारी जो महानता है वो कारण है। मतलब मैं सफल हुआ हूँ या फिर कोई भी पर्सन सफल हुआ है तो उसकी सफलता के लिए तुम्हारी महानता कारण है या फिर तुम्हारी श्रेष्ठता कारण है। नेक्स्ट मैं बात करूँगा his father admonished him to come late. यहाँ पर एडमोनिश एक वर्ब है, इसका मतलब होता है किसी पर्सन की गलती के लिए उसकी डांट फटकार लगाना या फिर गंभीरता से उसको कोई सलाह देना। तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि उसके पापा ने उसे देरी से घर आने के लिए डांटा या फिर गंभीरता से सलाह दी कि लेट ना आए। नेक्स्ट मैं बात करूँगा her fear of darkness was dispelled as the light switched on. यहाँ पर एक डिस्पेल वर्ड है, इसको एक वर्ब के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है किसी पर्सन के डाउट्स को या फिर किसी पर्सन के डर को दूर कर देना या फिर उसको ख़त्म कर देना। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर नाइस्टोफोबिया एक वर्ड होता है। इसका मतलब होता है कि जैसे किसी पर्सन को अंधेरे के डर की बीमारी होती है तो इसका मतलब यह है कि हम उसको बोल सकते हैं कि उसको नाइस्टोफोबिया हो गया है, तो इसी की वजह से वो अंधेरे की वजह से डरता है। तो यहाँ पर इस लाइन का मतलब होगा कि लाइट जलाते ही उसका अंधेरे का डर दूर हो गया या फिर अंधेरे का डर ख़त्म हो गया। मतलब उसे नाइस्टोफोबिया है तो इसी की वजह से वो अंधेरे से डरता है, तो लाइट जलाते ही उसका अंधेरे का डर खत्म हो गया। So that's it guys for this video. Guys अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देख ली है तो मैं चाहता हूँ कि आप कमेंट्स में फाइव सेवन सिक्स टाइप करके मुझे कमेंट करके बताइए। इससे मुझे पता चल जाएगा कि आपने वीडियो को लास्ट तक देखा है। और इस वीडियो पर तीन सौ लाइक कर दीजिए। Thank you so much for watching this video. I will catch you in the next video. Take care.